हेलो फैंस वेल्कम बैक टू माइच चैनल शुबजर नीना में आप सभी का स्वागत है तो यह हमारे गड़ की बैल मदू मालती बैल यह बहुत ही सुन्दर है और अभी इसका सीजन है अभी इसके फ्लावर आते हैं पिंग कलर के और राइट कलर में बहुत ही कॉंबिनेशन बहुत ही अच्छा है और बहुत ही सुन्दर ही है जास इसके बाहर का प्लांट भी लगे हुए हैं तो यह कुछ इस तरीके सा व्यू है और बहुत ही अच्छी लगती है लुकपाई स्पोटू में भी बहुत अच्छी लगती है काफी लोगों की डिमांड आ रही थी आप बार इसका लोग बना तो मैंने सोचा यह आपके से शेयर करूं होजस इसी के पास एक मली प्लांट भी है यह भी काफी लंबा मली प्लांट है वैसे यह बहुत बड़ा मली प्लांट होता बट गाई ने तोड़ दिया था उसके बाद यह भी थोड़ा छोटा मतलब सेकिन फ यसके प्लाट भी होते हैं वो ही अपम तो चाइपती होती राक जापती यह थोड़ा थो पानी में प्लांट है मानने पर लिए यह एकल्ग बीड़ा मोली प्लांट तो यह कि अपहते ही नत्यास यह ज़्याद ईतों होदे। थोड़ा थोड़ा पानी देना पड़ता है इसको और फीर मिनने इसको जगे given duplicate plants होते हैं धर में बी इसको plant दे रहें के और यह सार इसकी केर मेरे husband ही करते हैं ज sentiments है उनको ही जादा शोक है और साथIC मुझे भी ए तो यह अब इससे भी बड़ा थर नमबर का स्मॉल जो मली प्लांटे वो है यह तो यह बहुत ही पड़ा पत्ता है इसका अभी ही बोया है और जस्ट एक छोटा पास में आ भी गया है और जस्ट इसके आद पेड़ भी था बहुत ही प्यारा और यह जैसे ही एक हमने दो तीन पत्तों से हम बहुत ही कम है और यह जस्ट मेंने यहां पर मेरे ब्रामदे में भी थोड़ा डेकोरेशन करता है फर्स्ट वाला तो थोड़ा नॉर्मल है पड़ यह भी तीन चार पत्तों से देखते देखते यहां देख सकते आप बहुत ही आगी तक्जारा और अलग से लग पत्या आ र क्जा करता है आग करता है बहुत है वाला तक्राइब पत्त करता है देखते देखते आगे करते ह्स आग